इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Olmighty 40 H tablet दो दवाओं से मिलकर बना है। यह विभिन्न तरीकों से उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है। यदि उच्च रक्तचाप का इलाज नहीं किया जाता है तो यह दिल के दौरे, स्ट्रोक और गुर्दे की विफलता का कारण बन सकता है। आप Olmighty 40 H tablet को खाने के साथ या खाने के बिना भी ले सकते हैं। खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करेगा और आप दवा के प्रति कैसे प्रतिक्रिया करते हैं। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। इस दवा को तब तक लेते रहना महत्वपूर्ण है जब तक कि आपका डॉक्टर आपको न कहे। इसमें एक मूत्रवर्धक यानी कि पानी की गोली होता है और यह आपको अधिक पेशाब करेगा, इसलिए बिस्तर पर जाने के चार घंटे के भीतर इस दवा को लेने से बचना सबसे अच्छा है। इस दवा का अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से इस दवा का प्रयोग करें, भले ही आप अच्छा महसूस करें। उच्च रक्तचाप के आमतौर पर लक्षण नहीं होते हैं और यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपको दिल का दौरा या स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। सबसे आम दुष्प्रभाव चक्कर आना है। अन्य दुष्प्रभावों में कमजोरी, सिरदर्द, थकान, सीने में दर्द और एडिमा शामिल हैं। बार बार पेशाब आना इस दवा का दुष्प्रभाव नहीं है। आप अन्य संभावित दुष्प्रभावों का अनुभव कर सकते हैं, लेकिन अधिकांश दुर्लभ हैं। यह कभी कभी आपकी आंखों में दबाव में वृद्धि का कारण बन सकता है और इलाज न करने पर स्थायी आंखों को नुकसान पहुंचा सकता है। सुनिश्चित करें कि आपने अपनी दवाओं के साथ आने वाले पत्रक को पढ़ा है और अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप दुष्प्रभावों से परेशान हैं या वे दूर नहीं होते हैं। अपनी खुराक को समायोजित करना या किसी अन्य दवा की कोशिश करना संभव हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है और अगर आपको किडनी या लीवर की बीमारी, हृदय की परेशानी या मधुमेह है तो आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए। शराब पीने से आपका रक्तचाप और कम हो सकता है और इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।